दोस्तो के टीम अब अपने सबसे ज्याधा विखने वाला नेकेड स्रीट फाइटर ड्यूक 200 की 2020 वेडियेंट को बीच 6 पॉल्यूशन नॉर्म के साथ प्रिजेंटी लॉंच कर दिया है इस बाइक पे अब क्या-क्या बदलाव किया गया है तो इसकी स्पेसिफिकेशन कैसी है इसकी माईलेज, प्राइस, कौन-कौन सी कलर पी ये एवल-एवले सब आपको बताएंगे और हाँ इसकी एक्सवा साउंड भी आपको सुनाएंगे पर वीडियो शुरू करने से पहले एक रिक्वेस्ट है आपसे अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो इसको लाइक करे और ऐसे वीडियो फ्यूचर में सबसे पहले देखने के लिए इस चैनल को सब्सकाइब करना ना बूले नमस्कार दोस्तों मैं हूँ विश्वजीत और आप देख रहे हूं मोटोमेड तो चलिए शूरू करते हैं Duke 200 की डिजाइन लेंग्वेज को KTM अब चेंज करके काफी अद तक Duke 250 का जैसा कर दिया है इसकी टैंक शाउट को देखिए अब यह पहले से भी ज्यादा शार्प और एग्रसीब हो चुकी है इसके उपर जो AG बोडी ग्राफिक्स दिया गया है वो इस बाइक की काटिंग दा एच स्पोर्टी एपियरंस को और भी हिननस कर रही है सामने से देखे तो अब यह बिल्कुल 250 के तरह ही दिखता है इसमें अब LED DRL दिया गया है पर मेन यूनिट पे अभी भी हैलोजेन बाल भी है इसमें आपको अब मेटाल टैंग मिलेगा जो ग्लॉसी ब्लैक कलर में है इसकी फूइल टैंग कापसिटी भी अब बढ़ चुकी है अब इसकी फूइल टैंग कापसिटी है 13.5 लिटर पहले ड्यूक पे सिंगल टैलिस फ्रेम दिया जाता था मगर इसकी चैसिस को अब बदलके ड्यूक 250 के जैसा ही आल्ट्रा लाइट स्प्लीटेट स्टील स्टेलिस फ्रेम दिया गया है इसकी हाइश्पी स्टेबिलिटी, कॉर्ण नारिंग, शैशेज बीएवियर ड्यूक 250 के जैसा ही हो जाईगी तेल सेक्शन पे आए तो इसमें एल्डी टेल लैंप दिया गया है इसमें अब आपको 250 के जैसा ही सीट मिलेगा पहले ड्यूक 200 पे कुछ लोगों को बैटने में ख्रैम्ट फिल होता था पर अब इसकी सीट काफी स्पेशी है सो जुकी है अब इसमें डाइट करते हुए थोरा मूव अराउंड भी कर सकते हो पर पिलियान सेट भी मुझे लगता है थोरा बड़ा है और इसकी हाइड भी तोरा कम हुई है इसकी की स्लोट को भी अब बदलके 250 के जैसा टैंक के सामने वाले हिस्से में दे रिया गया है वीएसफोड वाला वैडियेंट में ये की स्लोट इधार होआ करता था मीटर कोंसल को देखे तो इसमें एक फीचर लोड़ेट LCD डिस्पले दिया गया है पर दुख की बात यह है इसमें 250 के जैसा सुपर मोटो मोड नहीं है दूख 200 की 2020 वैडियेंट में सबसे वरावाद लाव इसकी इंजीन पर हुआ है अब इसकी इंजीन नया पॉलूशान नम बीच सिक्स कॉंपलेंट है ये देखिए बीच सिक्स करने के लिए अब इसमें ऑक्सिजिन सेंसर के साथ एक्स्टर काटलिटी कोंवेटर भी दिया गया है इसमें आपको पहली की तरह ही अंडर विली एक्सास्ट मिल जाता है पर इसकी एक्सास्ट अब मैट ब्रेक कलर में है और ये थोड़ा हेवी और बल्की भी हो जुकी है अब ये पहले से जादा रिफाइंड है और इसकी बेस भी मुझे थोड़ा कम लगा चलिए इसकी एक्सास्ट साउन्ड एक पर सुन लेते हैं बीचिक्स नॉर्म एचिप करने के लिए लगबग हर एक बाइक मैनेफेक्टरर पावर ड्रॉप करे रही है मगर खुशी की बात यह है केटीम यह बिल्कूल भी नहीं किया है अभी भी इसकी 199.5cc की 4-stroke single-cylinder liquid-cool FI engine से आपको 25.5 PS की पावर के साथ 19.5 NM की टॉर्ब भी मिल लेगा इसकी ब्रेकिंग सिस्टेम को KTM अब अब अप्डेट करके डूल चैनल ABS प्रॉइट करना शूरू कर दिया है यानि कि आब इसकी सामने और पीछे दोनों हुईल्स पर ही ABS है पर Duke 250 के जैसा इसकी रियर हुईल की ABS अब चाहे तो बंद नहीं कर सकते हो क्योंकि इसमें सुपर मोटो मोड नहीं है इसके सामने 300 mm और पीछे 230 mm की डिस्क ब्रेक लगा हुआ है इसमें WP Apex के बनाया हुआ suspension setup दिया गया है इसके सामने 43 mm की टेलिस्कोपिक फॉर्प और पीछे adjustable मोनशक आपको मिल जाएगा इसमें 17 inch की ultra light orange colored racing alloy भी लगा हुआ है इसके सामने 110 और पीछे 150 section की tubeless MRF radial tear दिया गया है इसमें 170 mm की ground clearance आपको मिल जाएगा जो Indian road condition की सब से एकदम ठीक ठाक है अब इसकी weight BS6 होने के बाद थोड़ा increase हुआ है अब इसकी dry weight है 150.3 kg इसमें 13.5 liter की fuel tank दिया गया है और mileage की बात करें तो इससे आप 30 से 35 के बीच mileage की उमीद कर सकते हो इस bike की अभी दो color variants है हमने आज जो आपको color दिखाया है वो orange variant है इसकी इलावा भी इसकी एक white variant भी है KTM 200 Duke अब 10,000 रूपीज महेंगी हो चुकी है अब इसकी कोलकाता में 109 प्राइस है 1,72,000 रूपीज के आसपास दोस्तो आपको Duke 200 की ये नया अफ्तर कैसा लगा नीचे commitment ज़रूर बताना और हाँ ये वीडियो का ऐसा लगा अगर अच्छा लगी तो इसको लाइक करो और एसे वीडियो फ्यूचर में सबसे पहले देखने के लिए मोटो मैट को सब्स्राइब करना ना भूलो नमस्कार दोस्तो आज के लिए इतना ही जल्दी मिलते हैं अगले वीडियो पर तब तक के लिए टेक केर गुडबाई और राइट सेफ